Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल में। तो आज हम बात करेंगे आपकी फटी एड़ियों की, जो आपकी एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फट जाती हैं तो कुछ इस तरह की हो जाती हैं। तो इनके लिए आज हम एक बहुत ही अच्छी और मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा कारगर रेमेडी बनाएँगे, जो आप यूज करेंगे इसे तो आपकी एकदम सॉफ्ट और सुंदर बन जाएँगी। तो इसके लिए हमें क्या करना है, लेना है एलोवेरा। अगर आपके पास एलोवेरा जेल है तब भी काम चल जाएगा, अगर आपके पास प्लांट वाला हो तो वो और अच्छा है। तो हमने यहाँ पे एलोवेरा ले रखा है, जो हमारे घर में प्लांट है उसका ले रखा है। तो इसके हमें क्या करना है, इसके जो साइड से जो कांटे होते हैं उनको अलग कर लेना है और इनका हमें निकालना है जेल। तो इनका हमें जेल निकालना है और जेल निकालने के बाद इसे अच्छे से ऐसे जेल निकालेंगे इसमें, ताकि इसका जो भी जितना भी सारा का सारा जेल है वो आराम से हमें मिल जाए। तो हमें कुछ इस तरह से चम्मच की सहायता से सारा का सारा जेल निकाल लेना है, पूरा यूज में करना है इसको, पूरा जेल निकाल लेना है इसका। तो ये जेल निकाल के हमें एक कर लेना है बर्तन में, ऐसा बर्तन लें जिसे आप अपने गैस के ऊपर भी रख सकें। तो इसे हमें पहले तो एक इसे बर्तन में कर लेना है सारा का सारा जेल निकाल कर। तो हम पूरा जेल आराम से इसे निकालेंगे। और ये रेमेडी ना बहुत ही अच्छी है, इसे आप चार से पाँच दिनों के अंदर आप अपनी एड़ियों को, ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसमें, आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे मात्र इसको बनाने में, और आपकी एड़ियाँ चार से पाँच दिनों के अंदर एकदम सॉफ्ट और सुंदर दिखेंगी। बहुत ही कारगर रेमेडी, आप इसे ज़रूर बनाकर देखें।
और आपको ये इतनी अच्छी लगेगी कि आप जो मार्केट से भी कोई सी भी क्रीम खरीद कर लाते हो, अपनी एड़ियों पे लगाते हो, फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप मार्केट वाली सारी क्रीमें भूल जाओगे अपनी एड़ियों पे लगाने के लिए। और अब इसके बाद हमें क्या लेना है, हमें लेनी है मोमबत्ती। हमने यहाँ पे छोटी वाली तीन मोमबत्ती ले रखी है। तो उसमें हमें इसके छोटे-छोटे पीस करके इसमें डाल लेंगे, ताकि ये हमारी आसानी से जो हम इसको गर्म करेंगे अभी तो इसको मतलब आसानी से हमारी ये जो मोमबत्ती हैं और सारी चीज़ें हैं वो आराम से उसमें पिघल जाएं। तो हमने यहाँ पे तीन मोमबत्ती ले रखी हैं, तो हम तीनों मोमबत्ती को छोटे-छोटे पीस करके इसे इसमें डाल लेंगे, ठीक है। तो और हमें इसके बाद अब लेना है दो बड़े चम्मच की करीब हमने सरसों का तेल ले रखा है। ये है हमारा सरसों का तेल, ये दो चम्मच है।
और अगर आपको सरसों का तेल पसंद नहीं है तो आप यहाँ पर नारियल ऑयल ले सकते हैं। अगर आपको तेल पसंद नहीं है सरसों वाला तो नारियल का तेल यूज कर लें। फिर अब हमें इसके बाद क्या करना है, इन सब चीज़ों को हमें अपनी ले जाकर रखना है अपनी गैस के ऊपर। तो हम इसे रखेंगे अब गैस के ऊपर, थोड़ा इसको गर्म करेंगे, ओके।
तो गाइस इसे मैंने अपने गैस के ऊपर रख दिया है और अब इसे थोड़ा पकने देंगे ताकि ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं और अच्छे से इसमें घुल जाएं और अच्छे से मिक्स हो जाएं सारी चीज़ें। तो इसको हम कम से कम पाँच मिनट के लिए कम से कम इसको गैस के ऊपर रखा रहने दें और ये आपको धीमे फ्लेम पर ही रखना है, एकदम से आपको तेज़ नहीं करना है, धीमे फ्लेम पर ही पकाना है ताकि हमारी सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं और चीज़ें जलें भी ना, ठीक है।
तो अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए पकने देती हूँ और मैं आपसे मिलती हूँ पाँच मिनट बाद।
तो गाइस हमारी ये वैसलीन बनकर तैयार हो गई है। अब इसे हम एक बर्तन में भर कर रख लेंगे क्योंकि ये अभी गर्म है, ठंडी हो जाएगी, बाद में इसको हम किसी बॉटल वगैरह में भर कर रख लेंगे। तो इसे हमने एक बर्तन में कर लिया और इसके जो मोमबत्ती के धागा वगैरह थे वो उसी में रह गए हैं। तो बर्तन में कर लिया इसको और अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, ओके, ठंडा होने देंगे। और अभी हमें इसमें एक चीज़ और मिलानी है, वो है हमारी जो वैसलीन रहती है ना, पेट्रोलियम जेली वाली, वो अब इसी में इसको मिक्स कर लेंगे क्योंकि अभी जो वो वाली जो ये वाली जो वैसलीन बनाई वो अभी थोड़ी गर्म है, तो इसे इसमें मिक्स कर देंगे ना तो ये अच्छे से इसमें घुल जाएगी, इन सब सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिल जाएगी, ठीक है। तो हम इसे भी इसी में मिक्स कर लेंगे, एकदम से घोल देंगे ताकि ये अच्छे से इसी में मिक्स हो जाए। क्या है ये हमारी रेमेडी ना बहुत ही अच्छी है, आप इसे भी आप ज़रूर लगा के देखेंगे ना तो आप खुद ही कहेंगे।
है। तो आप इसे लगा के ज़रूर ट्राई करके देखें, बना के देखें। ज़्यादा समय भी नहीं लगता इसको बनाने में, 10 से 15 मिनट के बीच में बन जाएगी और सारी चीज़ें अपने घर पर रहती हैं। तो इसी में हमें आसान धीमे धीमे से इसको बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो हमारा जो वैसलीन जो बनाई थी ना वो भी ठंडी होती जा रही है इनमें अच्छे से, और ये भी मिक्स होती जा रही है। अच्छे से कर लेंगे इसको चम्मच की सहायता से। और इसका आप देख सकते हैं थोड़ा कलर भी चेंज होता जा रहा है, क्योंकि हमारी जो वैसलीन है जो हमने बनाई है ना वो थोड़ी ठंडी होती जा रही है, तो एकदम आराम से अच्छे से बनती जा रही है। और जो हमारी जो पेट्रोलियम जेली वाली थी वो भी अच्छी से उसमें मिक्स होती जा रही है। तो हम इसे अच्छे से बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
और इसको मेरी मम्मी जी इसे हमेशा यूज करती हैं, उनकी एड़ियाँ क्योंकि बहुत ज़्यादा फट जाती हैं, उनको धूल मिट्टी और बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है ना, तो उनकी एड़ियाँ ना बहुत ज़्यादा फट जाती हैं, बहुत ज़्यादा पैर उनके ड्राई और रूखे रहते हैं। तो जब भी उनकी एड़ियाँ फट जाती हैं तब वो इसी को लगाती हैं और उनकी एड़ियाँ एकदम से अच्छी और सॉफ्ट हो जाती हैं।
और धूल मिट्टी के काम में तो बहुत ही जल, जल्दी एड़ियाँ फटती हैं, तो मम्मी इसी को बना के रखती हैं और यही लगाती हैं। तो क्यों ना आप भी ट्राई करके देखें। तो हमने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर करूं, मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताऊं, इस रेमेडी के बारे में बताऊं। तो ये हमारी रेमेडी है वो बनकर तैयार हो चुकी है और अब इसे आप अपने पैरों पे लगा सकते हैं, अपनी एड़ियों पर लगा सकते हैं।
और आपको ये हमेशा ना रात में लगाना है और रात में लगाने से पहले अपने आपको क्या करना है, आपको अपने पैरों को गर्म पानी से और ब्रश की सहायता से अपने पैरों को, अपनी एड़ियों को अच्छे से साफ़ कर लेना है। फिर अपनी एड़ियों में अच्छे से इस वैसलीन को भर लेना है और इसके बाद आपको सो जाना है, ठीक है। तो आपके पैर एकदम से अच्छे और सॉफ्ट हो जाएंगे चार से पाँच छः दिन के बीच में, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और ये वीडियो तब का है जब मम्मी के पैर फट गए थे, तब मैंने उनको ये क्रीम वैसलीन बनाकर लगाई थी, तो अब उनके पैर अच्छे हो चुके हैं।